Hi friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे suji ka Halwa. और suji ka Halwa बनाना बहुत ही आसान होता है और suji ka Halwa हम किसी भी खुशी के मौके पे भी बना सकते हैं और ऐसे भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने गैस ऑन कर लिया है और गैस में मैंने कढ़ाई रखी है। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है। मैंने यहाँ 100 ग्राम देसी घी लिया है। तो कढ़ाई में हम देसी घी डालेंगे, थोड़ा बचा लेंगे और घी को मेल्ट होने देंगे। घी हमारा मेल्ट हो गया है। मैंने यहाँ एक कटोरी सूजी ली है 100 ग्राम के आसपास। तो कढ़ाई में डालेंगे सूजी। और मैंने यहाँ बेसन लिया है एक स्पून, इसको भी मैं मिक्स करूँगी। बेसन डालने से हलवा का स्वाद बहुत ही यमी आता है। तो अब इसको हम लो मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे भूनेंगे और इसको चला चला के भूनना है, रोकना नहीं है, नहीं तो हमारी सूजी जल्दी जल जाएगी अगर हम चलाएंगे नहीं तो। यहाँ मैंने इलायची लिया है, उसे मैंने कूट लिया था, तो दो इलायची मैंने कूट के कढ़ाई में डाल दी है। अब इसको भी हम भूनेंगे। तो घी हमारा छूट गया है सूजी में से, सूजी ने घी छोड़ दिया है। अब मैं इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डालूंगी, वो भी इसमें डाल के भूनूंगी। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है आप डाल के ऐसे ही भुनें। मैंने काजू, बादाम और किशमिश डाला है, उसे भूनूंगी मैं इसमें। तो फ्रेंड्स, हमारे सूजी का जो कलर है ब्राउन हो गया है। अब मैं इसमें दो कटोरी भर के पानी डालूंगी। पानी पहले से मैंने गरम कर लिया था और इसको हम चलाएंगे, हमें चलाते रहना है। इसके बाद मैंने यहाँ चीनी ली है, मैंने 100 ग्राम से कम चीनी ली है, एक कटोरी चीनी से भी कम चीनी ली है मैंने। आप मीठा ज़्यादा मीठा जितना खाते हैं आप उतना चीनी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको चलाएंगे धीरे धीरे। तो हमारा हलवा रेडी होने वाला है। अब इसमें जो घी बचा था वो भी डाल देंगे, फिर अच्छे से चलाएंगे। आप इसे नवरात्रि में बनाएं, माता को भोग लगाएं इससे, किसी भी पूजा में आप बनाएं इस हलवे को। तो फ्रेंड, हमारा भंडारे जैसा हलवा रेडी हो गया है। अब इसको हम सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सर्व कर लिया। फ्रेंड्स, आप भी ऐसा हलवा बनाइए। फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you, bye bye.